नमस्कार एंड welcome back to अपना क्लासरूम। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पे अभी अभी झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की है। तो इस प्रेस विज्ञप्ति किससे संबंधित है, इस बारे में मैं बात करूंगा। दरअसल बहुत सारे लड़के लाइन लगे हुए थे अपने फॉर्म में गड़बड़ी होने की शिकायत लेके। फॉर्म जो भरे गए हैं उन्हें लगता था कि उसमें कुछ गड़बड़ी है, तो उसी के संबंध में झारखंड लोक सेवा आयोग ने कदम उठाया है और उसके तहत अगर किसी भी कैंडिडेट को अगर लगता है कि उनके फॉर्म में संबंधित किसी भी प्रकार की त्रुटि हुई है भरने में, वैसे तो नॉर्मली ऐसी कोई त्रुटि सामने नहीं नज़र आ रही है, परंतु अगर फिर भी किसी को लगता है कि फॉर्म भरने में किसी प्रकार की त्रुटि हुई तो उससे संबंधित यह जो है प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। बहुत ही सराहनीय कदम है। इस बार JPSC मुझे लग रहा है कि सारी काम ठीक ढंग से कर रही है और होना भी चाहिए, क्योंकि JPSC जैसी प्रतिष्ठित परीक्षा में अगर किसी प्रकार के फॉल्ट रहती है तो बहुत सारी समस्याएं स्वतः आ जाती है। दोस्तों चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है और क्या प्रोसेसिंग है। तो इसमें झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के संबंध में आवश्यक सूचना दी गई है और लिखा गया है, एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के लिए अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरे जाने के पश्चात भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्र में बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों द्वारा किए गए त्रुटि के सुधार के संबंध में आयोग में आवेदन प्राप्त हुए हैं और इस संबंध में अभ्यर्थियों से प्राप्त अनुरोध के आलोक में आयोग द्वारा अभ्यर्थियों को त्रुटि सुधार हेतु एक अवसर देने का निर्णय लिया है। बहुत ही सराहनीय कदम है JPSC के द्वारा। ऐसा निर्णय लेना चाहिए क्योंकि बच्चे बहुत परेशान थे कि कुछ फॉर्म में गड़बड़ी हो गई है। तदनुसार क्या किया गया, अभ्यर्थियों द्वारा अंकित मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी को छोड़कर शेष प्रविष्टियों में सुधार किया जा सकता है। यानी कि मोबाइल नंबर वही रहेगा और आपका ईमेल आईडी वही रहेगा, उसमें किसी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं हो सकती है, परंतु बाद बाकी सभी चीज़ों में आप सुधार कर सकते हैं। इसके लिए जो तिथि घोषित की गई है वह देखें। इसके लिए दो चार दो हज़ार इक्कीस शाम पाँच बजे से पाँच चार दो हज़ार इक्कीस यानी कि दो से पाँच, तीन दिन का समय दिया गया है। आयोग की वेबसाइट में जाएंगे जो कि J P S C dot G O V dot in है, उसका लिंक मिलेगा वहाँ से और उस लिंक के माध्यम से अभ्यर्थी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर का प्रयोग करेंगे जो कि एक यूज़र आईडी के रूप में है। जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वह यूज़र आईडी के रूप में होता है और जो उनका डेट ऑफ बर्थ है वही उनका पासवर्ड के रूप में है। तो उस पर लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद एक ओटीपी मोबाइल में आएगी। ओटीपी के सत्यापन हो जाने के पश्चात क्या करेंगे, उसमें जो स्टेप बताए गए हैं उन स्टेप को फॉलो करेंगे।
तो ऑनलाइन आवेदन पत्र में सुधार किए जाने हेतु अपनाए जाने वाले स्टेप की विवरणी आयोग की वेबसाइट में भी उपलब्ध है, जिसका अनुसरण आप कर सकते हैं। इसके अलावे अगर किसी प्रकार की समस्या है तो इन दो हेल्पलाइन नंबरों पर भी आप संपर्क साध सकते हैं, जो कि पूर्वाह्न दस बजे से अपराह्न पाँच बजे तक है। तो इसके अलावे भी दोस्तों देखेंगे आप कि आगे इसका भी प्रोसेस बता दिया गया है कि कैंडिडेट किन किन स्टेप को फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले वहाँ पर जब स्टार्ट करेंगे तो ऑलरेडी स्टार्ट करेंगे तो साइट खोलेंगे तो स्टार्ट के बाद ऑलरेडी रजिस्टर्ड में क्लिक करेंगे। ऑलरेडी रजिस्टर्ड में क्लिक करेंगे तो आपका ये लिंक खुल जाएगा झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन का। उसके पश्चात आप देखेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट आएगा कि आपको जो करेक्शन करना है उस पर करेक्शन लिंक में जाके करेक्शन लिंक में क्लिक करेंगे। करेक्शन लिंक में क्लिक करने के बाद click on login login button में क्लिक करेंगे। फिर किसमें क्लिक ऑन लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन जैसे ही क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको यूज़र आईडी के रूप में रजिस्ट्रेशन नंबर भरना होगा और पासवर्ड के रूप में आपको डेट ऑफ बर्थ भरना होगा। अगर सभी प्रविष्टियाँ सही है तो यहाँ से आप कंप्लीट कर देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट है तो आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे। और अगर आपको देखने में लगता है कि नहीं इनकरेक्ट है तो ऐसी स्थिति में आप ये प्रोसेस को दोहराएंगे। क्लिक एडिट एप्लीकेशन में जाएंगे, फिर आपका ओटीपी आएगा। ओटीपी का वेरिफिकेशन करेंगे और ओटीपी का जब वेरिफिकेशन कर लेंगे तो इसके बाद आपका क्या हो जाता है कि ओटीपी वेरिफिकेशन करने के बाद आपको फाइनल सबमिट का बटन आ जाता है। तो उसके बाद आप जो जो सुधार करना चाहते हैं उसमें सुधार कर सकते हैं और फिर फाइनल सबमिट का बटन से आप सबमिट कर सकते हैं। इस प्रकार से आपका जो समस्या है वह समस्या को समाधान JPSC द्वारा कर दी गई है। परंतु इसका जो डेट है उस डेट को याद रखेंगे, खास करके पाँच चार जो 2021 का समय है और दो चार दो हज़ार इक्कीस का समय, इस बीच में आप अपना यह काम कर लेंगे अगर आपको कहीं लगता है। इसलिए आप लोग पढ़ाई करें और ज़्यादा भागम दौड़ में ना फंसे, क्योंकि भागम दौड़ की यहाँ कोई जगह नहीं बचती है। और अगर आपकी कहीं भी प्रविष्टि में किसी प्रकार की गलती है तो आपको सुधार की जा सकती है और सुधार की भरपूर गुंजाइश JPSC कर रही है। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर ले, सबस्क्राइब कर ले, लाइक बटन को दबा दें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। आप जब इस प्रकार के काम करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी सूचनाएं पहुंचती है और सूचनाएं पहुंचती है तो आप जानते हैं कि सभी को फ़ायदा मिलता है। दोस्तों कई लोगों से इस प्रकार की गड़बड़ी हो जाती है जो कि तेज़ होते हैं परंतु गड़बड़ी हो जाती है और इस गड़बड़ी का सुधार के लिए JPSC ने बहुत ही सराहनीय कदम उठाया। धन्यवाद, जोहार। चैनल के साथ बने रहें और आगे नई नई अपडेट्स के लिए तैयार रहें। जोहार।